बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि python को सीखने से पहले कौन कौन से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है। होपफुली आपको data science की समझ आ गई होगी कि data science क्या है। अगर data science की समझ नहीं आई तो जो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है वहाँ पे जाके हमारी इंट्रोडक्टरी वीडियो ज़रूर देखें। स्टार्ट करते हैं कि python को स्टार्ट से कैसे इंस्टॉल करना है और किस तरीके से इसको लेके चलना है। सबसे पहले आपने गूगल क्रोम पे जाना है। गूगल क्रोम पे जाने के बाद आपने दो सॉफ्टवेयर ज़रूर इंस्टॉल करने हैं। पहला है python इटसेल्फ, मतलब python नाम है सॉफ्टवेयर का। python पे जाके welcome to Python पे क्लिक करना है, डाउनलोड पे क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद जो आपकी विंडोज़ होगी या आपका मैकबुक होगा उसके हिसाब से या लिनक्स होगा, यहाँ पे आप सॉफ्टवेयर उससे रिलेटेड आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इंस्टॉल करने से पहले जो चीज़ों का आपने ख्याल रखना है वो ये है कि इसको डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इसको हम इंस्टॉल करते हैं। मैं डाउनलोड्स पे चला गया जहाँ पे ये फोल्डर में पड़ा हुआ है सॉफ्टवेयर। पढ़ने के बाद, जाने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक किया, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर इसको ज़रूर करें। करने के बाद आपके पास इस तरीके से python का ये इस तरीके से आपके पास विंडोज़ आ जाएगी। अब इसके अंदर आपने क्या करना है, इंस्टॉल now करना है, लेकिन उससे भी पहले यहाँ पे आपने ज़रूर क्लिक करना है add Python dot E X E to path. अभी का जो वर्जन है हमारा three point eleven point one है। अगर आप इससे बाद में वीडियोस देख रहे हैं तो आपको ये वर्जन जो है वो डिफरेंट तरीके से नज़र आएगा। इंस्टॉल now पे क्लिक करना है। इन दोनों चेक बॉक्सेस को क्लिक करने के बाद, चेक करने के बाद इंस्टॉल now पे क्लिक किया तो ये आपके सिस्टम की स्पीड पे डिपेंड करता है कि ये कितनी देर के अंदर आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे ही ये इंस्टॉल होता है, हम एक और सॉफ्टवेयर जो है उसको डाउनलोड करेंगे। वो है जनाबे वाला, गूगल पे जाके हमने लिखना है V S code. V S code लिखने के बाद इसकी वेबसाइट पे जाना है। यहाँ पे डाउनलोड फॉर विंडोज़ या आपके सिस्टम के मुताबिक आप जो भी डाउनलोड कर रहे होंगे वो आपके सामने आ जाएगी। आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपकी डाउनलोड्स यहाँ पे स्टार्ट हो जानी है। इसको भी हम डाउनलोड के फोल्डर में जाके यहाँ से इंस्टॉल करेंगे। But before that we have to finish this Python. जैसे ही ये हमारे पास python यहाँ पे आ गया है तो हम इसको क्लोज पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। क्लोज पे क्लिक करने के बाद हमारे पास python इंस्टॉल हो चुका है। हमें इसे कंफर्म कैसे करना है, स्टार्ट के विंडोज़ में जाके यहाँ पे लिखें python, तो आपके पास python three point one one आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। एक तो ये चीज़ है, आप इस पर क्लिक करके देखें तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ये विंडो आ जाएगी, ठीक है। अब इस विंडो के अंदर आप कुछ भी लिखें, थ्री प्लस फोर या python के कोड लिखेंगे तो ये चलना स्टार्ट हो जाएगा। मैं यहाँ से इसे बंद करता हूँ। अब हम एक और तरीका है python की इंस्टॉलेशन को चेक करने का, वो है आपने कमांड लाइन टूल पे जाना है, कमांड प्रॉम्प्ट में यहाँ पे राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। करने के बाद इसको मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको ईजिली नजर आए। अब यहाँ पे मैंने लिखना है python space minus minus version. इसको लिखने के बाद इससे मेरे पास क्या होगा, जो python का वर्जन इंस्टॉल है वो आ जाएगा, ठीक है। ये एक कंफर्मेशन है कि आपका python इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ तक आपका प्रोसीजर फिट जा रहा है अगर आपके पास ये चीज़ आ रही है। अगर आपके पास वर्जन शो नहीं हो रहा तो python इंस्टॉलेशन में प्रॉब्लम है या आपने वो चेक बॉक्सेस चेक नहीं किए, तो दोबारा से वीडियो को देखें रिवर्स करके और फिर आप वहाँ पे उसको क्लिक करके देख सकते हैं। हमने ये चेक कर लिया। एक और तरीका क्या है कि आपने सी एम डी में जाना है अगेन, यहाँ पे राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। इसको मैं फिर से चेक करता हूँ। यहाँ पे लिखें python, python लिखने के बाद एंटर करेंगे तो python इस तरह से स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे अगर three point three plus four अगर आप रन करते हैं, अगर सेवन आ रहा है तो that means कि आपका यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर रन हो चुका है। अगर आपने यहाँ तक इंस्टॉलेशन कर ली है तो कमेंट सेक्शन में लिखें इंस्टॉलेशन ऑफ python डन, ठीक है, इंस्टॉलेशन ऑफ python डन करने के बाद अब हमारे पास जो दूसरा सॉफ्टवेयर है vscode, हम इसको इंस्टॉल करेंगे। राइट क्लिक करेंगे, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे। रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करने से ये होगा कि ये vscode हम अपनी मशीन के अंदर पूरी अथॉरिटी के साथ इंस्टॉल कर सकेंगे। इससे अक्सर औकात ये होता है कि आपको टाइम तो लगता है। Uh, मेरे पास प्रॉब्लम्स ये आ रही थी क्योंकि मैं एक सर्वर मशीन यूज़ कर रहा हूँ, so you don't need to worry about that. आप रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे, अगर नहीं चल रहा तो आप डबल क्लिक करके भी कर सकते हैं। Most of the time machines के अंदर ही चल पड़ेगा। Then मैंने I accept the agreement, next पे क्लिक किया, नेक्स्ट पे क्लिक किया, नेक्स्ट पे क्लिक किया, एंड then मैंने डेस्कटॉप पे एक आइकन रख लिया। आप नेक्स्ट पे क्लिक करके भी जा सकते हैं, नो प्रॉब्लम, लेकिन एक बात याद रखें, ऐड टू पाथ ज़रूर करें, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करें, इंस्टॉल कर लें, और ये आपके पास इस तरीके से vscode यानी कि visual studio code जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक हो गया, इसको हम इंस्टॉल होने देते हैं। जैसे ही ये वाला सॉफ्टवेयर हमारे पास इंस्टॉल हो जाएगा, हमने क्या करना है, इसको लॉन्च नहीं करना, इसको फिनिश कर लेना है। तो हमारे पास python भी आ गया और vscode editor भी आ गया। अब हमने अगला काम क्या करना है, क्रोम को मैं बंद कर देता हूँ। हमने यहाँ पे vscode पे डबल क्लिक करना है और vscode कुछ इस तरीके से आपके सामने एक विंडो इसकी ओपन हो जाएगी, ठीक है। ये इंस्टॉल हो गया हमारे पास। इसकी कंफर्मेशन ये है कि यहाँ पे डेस्कटॉप पे आइकन आ गया है। अगर आपके पास नहीं आया तो आप vscode simply यहाँ पे लिखेंगे और इस सॉफ्टवेयर को यहाँ से चला के चेक कर लेंगे कि चल रहा है या नहीं चल रहा। सिर्फ ये हमने चेक करना है, we don't need to do anything else. तो ये दो सॉफ्टवेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें सबसे पहले इंस्टॉल कर लें। Then मैं आपको एक जो आने वाले सॉफ्टवेयर हैं उनके बारे में बताऊंगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।